हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं bro new vacancy 2021 के एडवर्टाइजमेंट नंबर 02 2021 के बारे में। हम पोस्ट की बात करेंगे मल्टी स्किल्ड वर्कर Painter के बारे में। इसकी रिक्वायरमेंट प्रोसेस क्या क्या होने वाली है, सिलेबस क्या होने वाला है Written Exam के लिए, इसकी भी हम चर्चा करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और बीआरओ से संबंधित लेटेस्ट न्यूज़ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यदि आपने अभी तक Painter के लिए अप्लाई नहीं किया है तो जल्दी अप्लाई करें। किस प्रकार फॉर्म को भरना है, एप्लीकेशन फ़ीस किस प्रकार जमा करवानी है, डॉक्यूमेंट कौन-कौन से भेजना है और लिफाफे के ऊपर क्या-क्या लिखना है, इन सभी वीडियो के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई हैं, आप वहां से जाके वीडियो देख सकते हैं। फॉर्म अप्लाई करने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है, वो होता है सिलेबस के बारे में जानकारी होना। जब सिलेबस की जानकारी होगी तो हम आगे की तैयारी कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम मल्टी स्किल्ड वर्कर Painter के लिए जो सिलेबस होने वाला है उसकी चर्चा करेंगे और रिक्वायरमेंट प्रोसेस में क्या-क्या होने वाला है उसकी भी हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम इसमें पोस्टों की बात करें Painter के लिए, तो आपके टोटल पोस्ट है वो 33 पोस्ट पे वैकेंसी होने वाली है। सबसे ज़्यादा ओबीसी की है, ईडब्ल्यूएस के 3 है, एसटी के लिए 2 है और एससी के लिए 6 है। यूआर कैटेगरी के लिए कोई पोस्ट नहीं है। अगले प्रोसेस की हम बात करें, इसमें हम देखते हैं रिक्वायरमेंट प्रोसेस के बारे में। फॉर्म अप्लाई होने के बाद में आपके कोलेटर है वो एग्जाम के लिए जारी किए जाएंगे, इशू ऑफ कोलेटर। तो आप देख सकते हैं जितनी वैकेंसीज है उसके 10 गुना कोलेटर है वो जारी किए जाएंगे। तो आपकी कुल 33 वैकेंसी है तो 33 को आप 10 से गुना कर सकते हैं। लगभग 300 से ज़्यादा है वो आपके एडमिट कार्ड आने वाले हैं। एडमिट कार्ड कट ऑफ है वो आपके परसेंटेज या ITI मार्क के आधार पर, यदि आप फॉर्म ज़्यादा अप्लाई होते हैं तो कट ऑफ के आधार पर आएंगे, कम अप्लाई है तो सभी के एडमिट कार्ड आएंगे। इसके बाद में आपकी रिटन टेस्ट होने वाला है। रिटन टेस्ट है वो बीआरओ के जो सेंटर बनाए गए उन पे होने वाला है। उसके बाद में आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, इसके बाद आपका प्रैक्टिकल टेस्ट होगा और उसके बाद में मेडिकल वगैरह होने वाले हैं। आगे हम इसमें देखते हैं Painter के लिए Written Exam है वो किस प्रकार का होने वाला है, तो ओएमआर सीट बेस्ड आपका एग्ज़ाम होने वाला है, जिसमें आपको ब्लू या ब्लैक पेन लेके जाना है। इसमें हम बात करें तो आपका पेपर है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आएगा और समय है वो आपका एक घंटे से तीन घंटे का समय दिया जाएगा, जो डिपेंड करता है आपकी ट्रेड के ऊपर। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके होने वाले हैं। Written Exam के बाद में मिनिमम आपको पास करने के लिए U R, E W S, O B C category के लिए पचास प्रतिशत है और एस सी एस टी के लिए चालीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। इसके बाद में आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होने वाला है, यदि इसमें अनिवार्य है तो। इसके बाद आपका प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, ये सब होने वाला है। अब हम इसमें देखते हैं Written Exam के लिए आपका सिलेबस क्या होने वाला है। तो आप देख सकते हैं syllabus for written examination. Multi skilled worker painter के लिए cutting of stencil, letter writing of English, Hindi alphabet और न्यूमेरिकल की जानकारी की साइज आपको होनी चाहिए। मेकिंग ऑफ ड्राइंग की जानकारी होनी चाहिए। क्वेश्चन है वो आपको पेंटिंग और पॉलिश के लकड़ी पर किस प्रकार करते हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन भी आएंगे। Knowledge of different type paints के बारे में जानकारी होनी चाहिए। स्टोरेज और पेंट की भी जानकारी होनी चाहिए और जनरल नॉलेज के क्वेश्चन भी आएंगे। अब हम इस हिंदी में देखते हैं। आप देख सकते हैं लिखित परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम है वो आपका मल्टी स्किल्ड वर्कर के लिए स्टेंसिल काटना, अंग्रेजी और हिंदी वर्णमाला और अंकों के लेखन का आकार भी मालूम होना, चित्र बनाना, लकड़ी की पेंटिंग और पॉलिश वार्निश का पर प्रश्न पूछे जाते हैं। विभिन्न प्रकार के पेंट का आपको ज्ञान होना अनिवार्य है। इसके बाद में पेंट और वार्निश की तैयारी और भंडार के बारे में जानकारी होना और सामान्य ज्ञान, इस सभी से संबंधित आपके प्रश्न आने वाले हैं। तो ये आपका पाठ्यक्रम होने वाला है वो है Written Exam के लिए। अब हम इसमें आगे बात करते हैं प्रैक्टिकल के लिए Painter में क्या-क्या सिलेबस है उसकी भी हम चर्चा करते हैं। प्रैक्टिकल टेस्ट या Skill Test की बात करें तो यह आपका ग्रिप सेंटर पुणे में होने वाला है, जिसमें आपके मिनिमम चालीस प्रतिशत मार्क है वो आने अनिवार्य है। मल्टी स्किल वर्कर Painter के लिए प्रैक्टिकल में बात करें तो आपके पेंट की जानकारी होनी चाहिए, सरफेस ऑफ पेंटिंग, पॉलिश और वार्निश के बारे में भी पूछ सकते हैं या बनवा सकते हैं। Identification of brush as per use, brush का किस प्रकार यूज करें, और रिमूवल फॉर ओल्ड पेंट, पुराने पेंट को किस प्रकार से हटाइए, इन सभी के बारे में आपको प्रैक्टिकल करवाया जाएगा। तो आज की जानकारी आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और भी आपका कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।